उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के लेक्चर में हम Exercise 2.1 का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 की स्टेटमेंट है find the nature of the roots of the given quadratic equations. यहाँ पे आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स की नेचर बतानी है। अब पहला सवाल आपके माइंड में यही आ रहा होगा कि रूट्स होती क्या हैं और रूट्स हम किसे बोलते हैं। सो, पहले हम रूट्स को समझ लेते हैं कि रूट्स होती क्या हैं। बेसिकली आपके पास जो सोल्यूशन सेट होता है उसी को हम रूट्स बोलते हैं। जैसे आपके पास कोई एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, उसे आप सॉल्व करते हैं तो लास्ट में आपके पास x की कोई ना कोई वैल्यूज़ आती हैं, उसे आप लिखते हैं सोल्यूशन सेट में, और वो जो आपके पास सोल्यूशन आता है लास्ट में वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स कहलाती हैं। जैसे आपने यूनिट नंबर 1 में भी काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और आपने वहाँ पे डिफरेंट मेथड्स यूज़ किए हैं। आपने बाय फैक्टराइजेशन मेथड से भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व किया है, कंप्लीटिंग स्क्वायर से भी किया है और इसके अलावा आपने क्वाड्रेटिक फार्मूले से भी इसको सॉल्व किया है। सो लास्ट में आपके पास जो भी वैल्यूज़ एक्स की निकलती हैं वो सारी की सारी इसकी रूट्स कहलाती हैं जो कि आपके पास सोल्यूशन सेट में आती हैं। लेकिन यहाँ पे आपने रूट्स की नेचर बतानी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि रूट्स की नेचर क्या होती है और इसकी नेचर हम किस तरह से मालूम करते हैं। जब हम कोई सोल्यूशन सेट निकालते हैं तो आपके पास रूट्स आ जाती हैं और वो रूट्स आपके पास x की वैल्यूज़ होती हैं। x की जो भी वैल्यूज़ आती हैं उसी को हम रूट्स कहते हैं। सो, जब आपके पास x की वैल्यूज़ आ जाती हैं वो आपके पास कोई भी नंबर हो सकता है, रियल नंबर भी हो सकता है, रैशनल भी हो सकता है, इर्रेशनल भी हो सकता है और इसके अलावा कम्प्लेक्स भी हो सकता है और इमेजिनरी भी हो सकता है। ये जो नंबर्स मैंने आपको बताए हैं ये सारे के सारे रूट्स की नेचर में आते हैं और इन्हीं को रूट्स की नेचर भी कहा गया है। और यहाँ पे हमने यही देखना है कि किस क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स किस नंबर से बिलोंग करती हैं, मीन के किस नंबर की कैटेगरी से बिलोंग करती हैं। वो नंबर आपके पास रैशनल भी हो सकता है, इर्रेशनल भी हो सकता है, रियल भी हो सकता है और उसके अलावा इमेजिनरी एंड कम्प्लेक्स भी हो सकता है। सो यहाँ पे हमने यही मालूम करना है कि जो भी आपके पास रूट्स हैं वो नंबर की किस कैटेगरी से बिलोंग कर रही हैं। इसी तरह से हम रूट्स की नेचर निकालते हैं। I hope आपको यहाँ तक रूट्स की नेचर के बारे में कुछ ना कुछ समझ आ गई होगी। मज़ीद आपको क्लियर करने के लिए मैं एक एग्जांपल लेती हूँ और उससे आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। सो आप अपनी बुक का पेज नंबर निकाल लें 20। यहाँ पे आपके पास एक एग्जांपल है। आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है x square minus five x plus five is equal to zero. इसको आपने सॉल्व करना है और आपने इसकी रूट्स की नेचर बतानी है। और यहाँ पे आपने एक और बात याद रखनी है कि रूट्स की नेचर बताने के लिए आपने इसको डिस्क्रिमिनेंट के मेथड से सॉल्व करना है। यहाँ पे आप डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला लगाएंगे, देन आप उसे सॉल्व करेंगे और देन आप उसकी नेचर के बारे में बताएंगे। सो रूट्स की नेचर को हम डिस्क्रिमिनेंट के थ्रू सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करने के लिए इन्होंने कंपेयर किया है स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन से। जैसा कि मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 में क्वेश्चंस करवाए थे, सेम वैसे ही आप यहाँ पे कंपेयर करेंगे।
आपके पास जो स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो ये होती है। Then यहाँ से आपके पास ए बी सी की वैल्यूज़ आ जाती हैं। ए आपके पास वन आ जाएगा, बी आपके पास माइनस फाइव आएगा एंड then सी आपके पास आ जाएगा फाइव। नेक्स्ट आपके पास डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला होता है जो कि b square minus four a c है। ये सारी वैल्यूज़ आप इस फार्मूले में पुट करते हैं और आप इसे सिंप्लीफाई करते हैं तो आपके पास आ जाता है twenty five minus twenty. Then आप ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी को माइनस करते हैं तो आपके पास वैल्यू आती है फाइव। फाइव आपके पास एक पॉजिटिव नंबर है और ये ज़ीरो से बड़ा नंबर होता है। सो यहाँ पे आप एक स्टेटमेंट लिखेंगे as the discriminant is positive and is not a perfect square. Discriminant आपके पास पॉजिटिव है लेकिन ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है? फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे आपके पास ट्वेंटी फाइव होता तो ये आपके पास परफेक्ट स्क्वायर होता फाइव का, क्योंकि जब आप फाइव को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव। लेकिन आपके पास यहाँ पे फाइव है और ये किसी भी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनता। सो यहाँ पे आप लिखेंगे is not a perfect square. So जो आपके पास रूट्स की नेचर आएगी वो आएगी इर्रेशनल एंड अनइक्वल। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि आपने आंसर तो निकाल लिया फाइव, लेकिन आपको स्टेटमेंट का कैसे पता चलेगा कि ये इर्रेशनल है या अनइक्वल है या इक्वल है। इसके लिए आपकी बुक में फोर पॉइंट्स दिए गए हैं रूट्स की नेचर निकालने के लिए, और ये फोर पॉइंट्स आपके पास हैं पेज नंबर नाइनटीन पे। आप अपनी बुक का पेज नंबर नाइनटीन निकालें। यहाँ पे आपके पास हेडिंग भी दी हुई है nature of the roots of a quadratic equation through discriminant. Means कि आप रूट्स की नेचर फाइंड आउट करते हैं थ्रू डिस्क्रिमिनेंट, और ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है। नेक्स्ट आपके पास है the roots of the quadratic equation a x square plus b x plus c is equal to zero and a is not equal to zero. आगे आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फार्मूला है और इसके बाद आपके पास डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला दिया हुआ है। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ ली हैं। नेक्स्ट आपके पास फोर पॉइंट्स गिवन है और ये फोर पॉइंट्स आपने लाजमी याद करने हैं रूट्स की नेचर बताने के लिए। ये चारों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट पॉइंट इसका है if b square minus four a c is greater than zero and is a perfect square. अगर डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो से बड़ा आ जाए और इसके अलावा वो परफेक्ट स्क्वायर भी बनता हो तो रूट्स जो आपके पास होंगी वो रैशनल होंगी और अनइक्वल होंगी। Then इसका नेक्स्ट पॉइंट है if b square minus four a c is greater than zero and is not a perfect square then the roots are irrational and unequal. और अगर आपके पास डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो से बड़ा आ जाए और परफेक्ट स्क्वायर भी ना बनता हो तो जो रूट्स होंगी आपके पास वो इर्रेशनल होंगी और अनइक्वल होंगी। जैसे कि अभी जो हमने एग्जांपल की है उसमें आपके पास जो रूट्स आई थी वो ज़ीरो से बड़ी थी और वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनती थी। सो आपने यहाँ पे लिखा था कि roots are irrational and unequal. So वहाँ पे आपने ये पॉइंट मेंशन कर दिया था।
इसके बाद नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है if b square minus four a c is equal to zero, अगर डिस्क्रिमिनेंट आपके पास ज़ीरो हो जाए then the roots are rational and equal, तो रूट्स आपके पास रैशनल और इक्वल कहलाएंगी। नेक्स्ट इसका लास्ट पॉइंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, if b square minus four a c is less than zero, अगर डिस्क्रिमिनेंट आपके पास ज़ीरो से छोटा आ जाए, मीन के कोई आपके पास नेगेटिव वैल्यू आ जाए, तो जो आपकी रूट्स होंगी वो इमेजनरी होंगी, कम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होंगी आपके पास। अब इमेजनरी नंबर क्या होता है ये आपने 9th class chapter number 2 में काफ़ी डिटेल से पढ़ा होगा। इमेजनरी नंबर में बेसिकली आपके पास आयोटा की वैल्यूज़ आ जाती हैं, ये आप 9th class के चैप्टर नंबर 2 में से भी रीड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जब मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगी साथ में आपको मैं क्लियर कर दूंगी कि इमेजनरी रूट्स कौन सी होती हैं, तो इंशाल्लाह आपको क्लियर हो जाएगा। सो, ये हमारे पास चार पॉइंट्स थे रूट्स की नेचर को फाइंड आउट करने के लिए। आपने ये चारों पॉइंट्स अच्छे तरीके से याद कर लेने हैं। अब हम चलते हैं अपनी एग्जांपल पे जो हम सॉल्व कर रहे थे। पेज नंबर आप 20 पे आ जाएं। यहाँ तक I hope आपको समझ आ गई होगी कि आप रूट्स की नेचर किस तरह से निकालते हैं और उसको आप किस तरह से यहाँ पे लिखते हैं। नेक्स्ट स्टेप आपके पास क्या होता है, आपने नेक्स्ट स्टेप में वेरीफाई करना होता है, आपने वेरिफिकेशन करनी होती है कि जो भी आपने यहाँ पे रिज़ल्ट निकाला है क्या वो बिल्कुल ठीक है। तो उसको सॉल्व करने के लिए आप अपना क्वेश्चन दोबारा से यहाँ पे लिखते हैं। सो आपके पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी आपने यहाँ पे दोबारा से लिख ली। अब आप इसको बाय फैक्टराइजेशन मेथड भी सॉल्व कर सकते हैं और आप बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ किया है, इसमें आप वैल्यूज़ पुट करेंगे और जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास ये आंसर आएगा। सो ये जो आपके पास आंसर आ रहा है ये इरेशनल भी है और अनइक्वल भी है, क्योंकि इसकी कोई भी दो वैल्यूज़ आपस में इक्वल नहीं है। सो जो आपने रिज़ल्ट निकाला था यहाँ पे ये आपका बिल्कुल ठीक था, वैल्यू आपके पास इरेशनल भी थी और अनइक्वल भी थी। ये आपका हो गया वेरीफाई और यहाँ पे आपकी एग्जांपल होती है कंप्लीट। I hope आपको काफ़ी हद तक समझ आ गई होगी। अब हम चलते हैं अपनी एक्सरसाइज पे और क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, then आपको मज़ीद समझ आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट पार्ट आपके सामने है। वैल्यू को एक बार हम सोल्यूशन में दोबारा से लिख लेते हैं। आपके पास वैल्यू है x square minus twenty three x plus one twenty is equal to zero. जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपने डिस्क्रिमिनेंट की मदद से रूट्स की नेचर निकालनी है। सो अब आप यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला लिखेंगे और डिस्क्रिमिनेंट आपके पास इक्वल होता है b square minus four a c के। Then आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. और आप इस इक्वेशन को इसके साथ कंपेयर करते हैं तो आपके पास वैल्यूज़ आती हैं a is equal to one, b आपके पास आ जाएगा minus twenty three and then आपके पास सी की वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेंटी।
अब आपने ये सारी वैल्यूज़ इस फार्मूले में पुट करनी है। सो आपके पास डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यूज़ आ जाएंगी बी स्क्वायर, बी स्क्वायर में आपके पास आएगा माइनस ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, देन आपके पास आएगा माइनस फोर इंटू ए आपके पास आ जाएगा वन, सी आपके पास आ जाएगा वन ट्वेंटी। माइनस ट्वेंटी थ्री का आप स्क्वायर लेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर आपके पास आ जाएगा फाइव ट्वेंटी नाइन। देन आप फोर को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, आपके पास फोर आएगा, फोर को आप मल्टीप्लाई करेंगे वन ट्वेंटी के साथ, सो आपके पास आएगा माइनस फोर एट्टी। देन आप फाइव ट्वेंटी नाइन में से माइनस करेंगे फोर एट्टी को, तो आपके पास यहाँ पे वैल्यू आएगी फोर्टी नाइन। आपका डिस्क्रिमिनेंट आ गया फोर्टी नाइन, ये एक पॉजिटिव वैल्यू है और ज़ीरो से बड़ी है, सो आप यहाँ पे लिखेंगे forty nine is greater than zero. और इसके अलावा अगर देखा जाए तो ये आपके पास परफेक्ट स्क्वायर भी बनती है। मे बी यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स को पता ना हो कि परफेक्ट स्क्वायर किसे कहते हैं, तो एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि आपके पास परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है। जैसे आपके पास यहाँ पे लिखा हुआ है फोर्टी नाइन, इसको अगर आप सेवन को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास दोबारा से फोर्टी नाइन आ जाएगा। मीन के जब आप सेवन का स्क्वायर लेंगे तो आपके पास फोर्टी नाइन बनेगा। सो ये परफेक्ट स्क्वायर है सेवन का। नेक्स्ट आपने बतानी है रूट्स की नेचर। आपके पास रूट तो आ गई, लेकिन अब आपने इसकी नेचर भी बतानी है कि इसकी क्या नेचर है। और नेचर के मैंने आपको वो फोर पॉइंट्स पढ़ाए थे, एक बार आपको दोबारा से मैं रिवाइज़ करवा देती हूँ। आपके पास इसका फर्स्ट पॉइंट था if b square minus four a c is greater than zero and is a perfect square then the roots are rational and unequal. अगर आपके पास जो डिस्क्रिमिनेंट है वो ज़ीरो से बड़ा हो और परफेक्ट स्क्वायर भी हो तो आपकी जो रूट्स होती हैं वो रैशनल भी होती हैं और अनइक्वल भी होती हैं। सो जो हमारा आंसर आया है वो आपके पास एक पॉजिटिव नंबर है और इसके अलावा ये एक परफेक्ट स्क्वायर भी है। सो आप यहाँ पे लिखेंगे the roots are rational and unequal. यहाँ तक हमने क्वेश्चन का एक पार्ट सॉल्व कर लिए। अब इसका हम नेक्स्ट पार्ट रीड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट आपके पास है and verify result by solving the equation. अब आपने जो रिजल्ट निकाला है आपने इसको करना है वेरीफाई, और वेरीफाई करके आपने ये बताना है कि जो भी आपने रिजल्ट निकाला है वो बिल्कुल ठीक है। सो अब हम करेंगे इसकी वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन में एक बार हम फिर से वैल्यू लिख लेते हैं इसकी। आपके पास इक्वेशन है x square minus twenty three x plus one twenty is equal to zero. इसको अब हम करेंगे सॉल्व। ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसको आप बाय फैक्टराइजेशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं और बाय कंप्लीटिंग स्क्वायर से भी कर सकते हैं, या इसके अलावा आप क्वाड्रेटिक फार्मूले से भी कर सकते हैं। तो सबसे इजी मेथड आपके पास फैक्टराइजेशन मेथड होता है, तो हम उसी से सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे आपने पेयर बनाने हैं। सबसे पहले आप वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करते हैं फर्स्ट वेरिएबल के कोफिशिएंट के साथ, और यहाँ पे जो आपका वेरिएबल है इसके साथ वन है, तो आप वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे वन के साथ।
आपके पास आ जाएगा 120 और जो आपके पास ये वैल्यू है ये आपके पास है माइनस ट्वेंटी थ्री। सो अब आपको दो नंबर्स ऐसे चाहिए जिनको आप मल्टीप्लाई करें तो आपके पास 120 आए और जब आप उन्हीं नंबर्स को प्लस माइनस करें तो आपके पास माइनस ट्वेंटी थ्री आए। अगर यहाँ पे हम माइनस फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करें माइनस एट के साथ तो आपके पास 120 आ जाएगा। अगर इन्हीं दो नंबर्स को हम माइनस करें माइनस फिफ्टीन माइनस एट तो आपके पास यहाँ से आएगा माइनस ट्वेंटी थ्री। सो आपके पास यहाँ से पेयर्स आ जाएंगे minus fifteen x minus eight x plus one twenty is equal to zero. Next आप इसमें से कॉमन लेते हैं, कॉमन आपके पास एक्स आएगा, ब्रैकेट में आपके पास आएगा एक्स माइनस फिफ्टीन, इनमें से कॉमन आपके पास आएगा माइनस एट, ब्रैकेट में आपके पास आएगा एक्स माइनस फिफ्टीन। जब आप एट को फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास वन ट्वेंटी आएगा। सो एट आपके पास कॉमन आ जाएगा इज़ इक्वल टू ज़ीरो। अब एक्स माइनस फिफ्टीन आपके पास कॉमन ब्रैकेट आएगी, नेक्स्ट ब्रैकेट में आपके पास आएगा x minus eight is equal to zero. Next इन दोनों वैल्यूज़ को आपने वन बाय वन ज़ीरो के इक्वल रखना है। आपके पास आएगा x minus fifteen is equal to zero, then आपके पास आएगा x minus eight is equal to zero. अब यहाँ से आपके पास एक्स की वैल्यूज़ आ जाएंगी, फिफ्टीन उस साइड पे जाके प्लस का हो जाएगा, सो आपके पास एक्स आएगा फिफ्टीन और यहाँ से आपके पास एक्स आ जाएगा x is equal to eight. So ये आपके पास एक्स की दोनों वैल्यूज़ आ चुकी हैं। अब ये दोनों वैल्यूज़ देखें आपके पास इक्वल नहीं है, एक आपके पास फिफ्टीन है और दूसरी आपके पास एट है और हमने अपने रिज़ल्ट में यही लिखा था कि वैल्यूज़ आर अनइक्वल और इसके अलावा ये दोनों वैल्यूज़ रैशनल हैं। तो यहाँ पे हमने स्टेटमेंट में यही लिखा था the roots are rational and unequal. So verify हो गया कि जो भी आपने रिज़ल्ट निकाला था वो बिल्कुल ठीक है। इसी तरह से आपने सारे क्वेश्चन में वेरिफिकेशन करनी है। I hope यहाँ तक आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। अब हम करते हैं इसका सेकंड पार्ट। क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट आपके सामने है। एक बार हमने वैल्यू को सोल्यूशन में दोबारा से लिख लिया है। अब आपने इसे सॉल्व करना है डिस्क्रिमिनेंट के थ्रू। सो आप यहाँ पे लिखेंगे डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला। डिस्क्रिमिनेंट आपके पास इक्वल होता है b square minus four a c के। देन आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म को इसके साथ कंपेयर करते हैं तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी टू, बी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी थ्री एंड देन सी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी सेवन। नेक्स्ट स्टेप में आप ये सारी वैल्यूज़ इस फार्मूले में पुट करते हैं। सो आपके पास डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यूज़ आ जाती हैं बी स्क्वायर और बी स्क्वायर में आपके पास आएगा थ्री का स्क्वायर, देन आपके पास आएगा माइनस फोर, ए में आपके पास आएगा टू, सी में आपके पास आ जाएगा सेवन। सो यहाँ से आप थ्री का स्क्वायर लेंगे, आपके पास नाइन आएगा। देन आपके पास आएगा माइनस फोर को मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, एट आ जाएगा। एट को आप मल्टीप्लाई करेंगे सेवन के साथ, सो आपके पास आएगा फिफ्टी सिक्स। देन आप नाइन माइनस फिफ्टी सिक्स करेंगे, आपके पास यहाँ पे आएगा माइनस फोर्टी सेवन। क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन है सो आपके पास आंसर में भी माइनस का साइन आएगा। सो यहाँ पे आपका डिस्क्रिमिनेंट आ गया माइनस फोर्टी सेवन। अब ये आपके पास नेगेटिव वैल्यू आ गई है जो कि ज़ीरो से छोटी है। सो आप यहाँ पे लिखेंगे minus forty seven is less than zero.
नेक्स्ट आपने बतानी है रूट्स की नेचर। सो यहाँ पे आपके पास चारों पॉइंट्स गिवन है। इसमें से आप देखें जो आपके पास फोर्थ पॉइंट है, if b square minus four a c is less than zero, अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो से छोटा हो then the roots are imaginary, तो रूट्स आपकी इमेजिनरी होती हैं। सो आप यहाँ पे लिखेंगे the roots are imaginary. Next step में आपने इसकी वेरिफिकेशन करनी होती है, आपने वेरीफाई करके बताना है कि जो भी आपने यहाँ पे रिज़ल्ट निकाला है वो बिल्कुल ठीक है। सो यहाँ पे आप एक बार दोबारा से इक्वेशन लिख लेंगे, two x square plus three x plus seven is equal to zero. अब यहाँ पे आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ चुकी है, अब आपने इसे सॉल्व करना है। अगर यहाँ पे हम फैक्टराइजेशन मेथड लगाना चाहें तो आप जब इसके पेयर बनाएंगे, पेयर इसके नहीं बनेंगे। आप इसको ट्राई भी कर सकते हैं, आप कोई भी दो नंबर ले लें, आपके पास इसके पेयर्स नहीं बनेंगे, क्योंकि जब आप सेवन को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास फोर्टीन आएगा और मिडल वैल्यू इसकी थ्री है, तो कोई भी आपके पास दो नंबर ऐसे नहीं हैं जिनको आप मल्टीप्लाई करें तो आपके पास फोर्टीन आए और उन्हीं दो नंबर्स को आप प्लस माइनस करें तो आपके पास प्लस थ्री आ जाए। सो यहाँ पे हम यूज़ कर लेंगे क्वाड्रेटिक फार्मूला। क्वाड्रेटिक फार्मूला आपने पढ़ा था, x is equal to minus b plus minus square root b square minus four a c divided by two a. Next आपने इस इक्वेशन को इसकी जनरल फॉर्म के साथ कंपेयर करना है। सो आपके पास यहाँ पे ए की वैल्यू आएगी टू, बी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी थ्री, देन सी आपके पास आ जाएगा सेवन। अब आपने इन तमाम वैल्यूज़ को इस फार्मूले में पुट करना है। तो आपके पास यहाँ पे आएगा x is equal to minus b, b में आपके पास आ जाएगा माइनस थ्री, देन आपके पास आएगा plus minus square root, b square में आपके पास आएगा थ्री स्क्वायर माइनस फोर, ए में आपके पास आ जाएगा टू, देन सी में आपके पास आ जाएगा seven divided by two a, a की जगह आप लिखेंगे टू। अब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, आपके पास आएगा square root three three ज़ार नाइन आ जाएगा, फोर टू ज़ार एट, एट सेवन ज़ार fifty six divided by two two ज़ार फोर। नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा x is equal to minus three plus minus square root minus forty seven divided by four. जब आप इन दोनों को प्लस माइनस करेंगे तो आपके पास माइनस फोर्टी सेवन आएगा। ये आ गई आपके पास एक्स की वैल्यू जो कि आपने फाइंड आउट करनी थी। अब यहाँ पे देखें आपके पास ये नेगेटिव नंबर आ रहा है और आपको पता है आयोटा स्क्वायर आपके पास इक्वल होता है माइनस वन के, और अगर आप दोनों साइड्स पे स्क्वायर रूट लें तो आपके पास आयोटा की वैल्यू आ जाती है स्क्वायर रूट माइनस वन। सो यहाँ पे जब आप स्क्वायर रूट माइनस वन को सेपरेट करेंगे आपके पास ये इक्वल आ जाएगा आयोटा के, जो कि आपके पास इमेजिनरी नंबर है। सो हमने जो रिजल्ट निकाला था वो बिल्कुल ठीक था कि जो आपकी रूट्स थी वो इमेजिनरी है, और ये हमने वेरीफाई भी कर लिया। अब नेक्स्ट हम करते हैं इसका थर्ड पार्ट। क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड पार्ट आपके सामने है। वैल्यू को एक बार हमने दोबारा से सोल्यूशन में लिख लिया है। नेक्स्ट हमने डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लिखा है। अब इन दोनों इक्वेशंस को आप कंपेयर करेंगे तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी सिक्सटीन, बी की वैल्यू आपके पास आएगी minus twenty four and then c की वैल्यू आपके पास आ जाएगी नाइन। तो अब इन सारी वैल्यूज़ को इस फार्मूले में पुट करेंगे तो आपके पास डिस्क्रिमिनेंट में वैल्यूज़ आ जाएंगी b square minus twenty four का स्क्वायर आएगा Then आपके पास आएगा माइनस फोर, ए की जगह आपके पास आ जाएगा सिक्सटीन, देन सी की जगह आपके पास आएगा नाइन। यहाँ पे आप माइनस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर लेंगे तो आपके पास यहाँ पे आएगा plus five seventy six. Then आप इन तीनों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास मल्टीप्लिकेशन के बाद वैल्यू आ जाएगी five seventy six. So plus की वैल्यू माइनस के साथ कैंसिल हो जाएगी। देन आपके पास डिस्क्रिमिनेंट में आ जाएगा ज़ीरो। अब यहाँ पे देखें आपके पास डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो आ चुका है। अब हमने इसकी नेचर बतानी है कि रूट्स की क्या नेचर है। सो यहाँ पे आप बुक में देखें इसका जो थर्ड पॉइंट है, if b square minus four a c is equal to zero, अगर डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो के इक्वल आ जाए then the roots are rational and equal. तो आपकी जो रूट्स होती हैं वो रैशनल भी होती हैं और इक्वल भी होती हैं। सो यहाँ पे आप स्टेटमेंट लिख देंगे the roots are rational and equal. Then next step हमारा होता है वेरिफिकेशन। अब हम इसे वेरीफाई करेंगे। सो एक दफ़ा हमने दोबारा से वैल्यू को यहाँ पे लिख लिया। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम यूज़ करेंगे बाय फैक्टराइजेशन मेथड। नाइन को आप मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन के साथ तो आपके पास यहाँ पे आएगा वन फोर्टी फोर और इसकी मिडल वैल्यू आपके पास है माइनस ट्वेंटी फोर। अब आपको दो नंबर्स ऐसे चाहिए जिनको आप मल्टीप्लाई करें तो आपके पास वन फोर्टी फोर आए और प्लस माइनस करें तो माइनस ट्वेंटी फोर आए। जब आप माइनस ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ट्वेल्व के साथ तो आपके पास प्लस वन फोर्टी फोर आएगा और सेम इसी तरह से जब आप माइनस ट्वेल्व को माइनस ट्वेल्व के साथ करेंगे तो आपके पास यहाँ से आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। सो आपके पास पेयर आ जाएंगे minus twelve x minus twelve x plus nine is equal to zero. इन दोनों वैल्यूज़ में से आपके पास कॉमन आएगा फोर एक्स, ब्रैकेट में आपके पास आएगा फोर एक्स माइनस थ्री, यहाँ से आपके पास आ जाएगा माइनस थ्री, ब्रैकेट में आपके पास आएगा four x minus three is equal to zero. अब यहाँ से आपके पास कॉमन आ जाएगा four x minus three, then आपके पास नेक्स्ट ब्रैकेट आएगी four x minus three is equal to zero. अब इन दोनों वैल्यूज़ को हम वन बाय वन ज़ीरो के इक्वल लिखेंगे, आपके पास आएगा four x minus three is equal to zero, then आपके पास अगेन वैल्यू आएगी four x minus three is equal to zero. यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू चाहिए, सो माइनस थ्री उस साइड पर जाके प्लस हो जाएगा, आपके पास आएगा four x is equal to three. Same इसी तरह से ये वैल्यू भी आपके पास आएगी four x is equal to three. अब यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, सो फोर इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, सो यहाँ से आपके पास एक्स आएगा थ्री बाई फोर, देन यहाँ पे भी फोर इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, सो आपके पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई फोर। सो यहाँ पे जो आपकी एक्स की वैल्यूज़ आई हैं ये दोनों सेम है, मीन के दोनों वैल्यूज़ आपकी इक्वल आई हैं। सो जो आपने ऊपर रिजल्ट निकाला था roots are rational and equal, ये रिज़ल्ट आपका बिल्कुल ठीक है क्योंकि जो आपके पास रूट्स आई वो दोनों रैशनल भी हैं और इक्वल भी हैं। सो यहाँ पे ये क्वेश्चन होता है कंप्लीट। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर टू की अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। नेक्स्ट इसका फोर्थ पार्ट है, सेम आपने इसी तरह से सॉल्व करना है, वो आप खुद ट्राई करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।